प्रिय छात्रों नमस्कार। Ncert गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली आठ दशमलव चार का प्रश्न क्रमांक पाँच का दसवां प्रश्न हल करेंगे। तो इसमें हमें तीन भाग दिए गए हैं और प्रत्येक भाग को हमें बराबर सिद्ध करना है। तो इसके लिए हम पहला भाग ले लेते हैं। इसके बाद हम टेन और कॉट को साइन और कॉस में बदलेंगे। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है, टेन के लिए होता है साइन बटे कॉस। तो यहाँ पर लगा है वर्ग, तो ये हो जाएगा साइन वर्ग ए बटे कॉस वर्ग ए, और इसके बाद हमने बटे लगा दिया। और कॉट के लिए फॉर्मूला होता है वन प्लस, यहाँ पर कॉट के लिए फॉर्मूला लगाएंगे तो आएगा कॉस बटे साइन, लेकिन वर्ग लगा है तो आ जाएगा कॉस वर्ग ए बटे साइन वर्ग ए। थोड़ा बड़ा ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, तो ये इसको बड़ा कर देते हैं इस तरीके से। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एलसीएम से इसका गुणा इसमें करेंगे और प्लस ये ज्यों का त्यों और बटे फिर से ये ज्यों का त्यों, इसमें ये गुणा भी करेगा और इसके बटे में भी रहेगा दोनों के। तो चलिए करते हैं। तो कॉस वर्ग का एक में किया तो आया कॉस वर्ग ए और प्लस ये साइन वर्ग ए ज्यों का त्यों इस तरफ वाला, और बटे आएगा कॉस वर्ग ए। इसके बाद ये जो बटे लगा है इसको हमने ज्यों का त्यों लगा दिया। इसके बाद साइन वर्ग ए का गुणा एक में किया तो आया साइन वर्ग ए प्लस ये कॉस वर्ग ए ज्यों का त्यों, और फिर से बटे लगा के लिख दिया साइन वर्ग ए। आगे बढ़ते हैं। इसका बनेगा एक साइन वर्ग ए प्लस कॉस वर्ग ए, तो साइन वर्ग थीटा प्लस कॉस वर्ग थीटा, ये आगे पीछे कहीं भी लिखे हों लेकिन साइन और कॉस वर्ग में हो और दोनों का योग हो तो इसका एक बनता है। तो एक बटे कॉस वर्ग ए ज्यों का त्यों, और इसके बाद बटे लगा के इसका भी एक बनेगा साइन वर्ग ए प्लस कॉस वर्ग ए, तो इसका भी एक बनेगा, तो एक बटे और नीचे लिखा साइन वर्ग ए। इसके बाद इसको ऊपर वाला ज्यों का त्यों लिखा एक बटे कॉस वर्ग ए, लेकिन ये नीचे वाला पलट दिया तो साइन ऊपर पहुंच जाएगा, साइन वर्ग ए और बटे एक। तो ये कैंसिल नहीं हो रहे हैं इसलिए हम ऊपर ऊपर का गुणा कर देते हैं और नीचे नीचे का। तो साइन वर्ग ए का गुणा एक में होगा तो आएगा साइन वर्ग ए बटे कॉस वर्ग ए का गुणा एक में होगा तो आएगा कॉस वर्ग ए। तो साइन वर्ग ए बटे कॉस वर्ग ए आएगा टेन वर्ग ए। तो हमने बना दिया टेन वर्ग ए ये, इसको हम समीकरण एक बना देते हैं अभी। अब हम इसका दूसरा पक्ष लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दूसरा पक्ष लेने पर, तो हमने लिखा दूसरा पक्ष लेने पर। चलिए दूसरा पक्ष देख लेते हैं क्या दिया गया है। ये यहाँ पर दिया गया है वन माइनस टेन ए बटे वन प्लस कॉट ए का होल स्क्वायर। तो चलिए यही लिख लेते हैं। तो हमने लिखा, इसके बाद हम यहाँ पर भी वही करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे। तो चलिए लगाते हैं। तो वन माइनस टेन का होता है साइन बटे कॉस बटे वन माइनस कॉट का होता है कॉस बटे साइन। तो ये हमने लगा दिया और इसको थोड़ा बड़ा कर दिया और यहाँ पर वर्ग लगा ही है। अब एलसीएम ले लेते हैं, तो कॉस ए का गुणा एक में करेंगे तो यहाँ पर आता है। इसके बाद कॉस ए का गुणा एक में किया तो आया कॉस ए और फिर माइनस साइन ए, हमने इस तरीके से लिख लिया और बटे आ जाएगा कॉस ए और बटे नीचे साइन ए का गुणा एक में किया तो आया sine A minus cos A ज्यों का त्यों और बटे में आ गया साइन ए इस तरीके से, और इसका जो वर्ग है हमने इस तरीके से वर्ग ज्यों का त्यों लगा दिया। अब इसको पलट देते हैं नीचे वाले को, तो इसको यहाँ पर कर लेते हैं थोड़ा सा साइड से। तो हमने लिखा cos A minus sine A और बटे कॉस ए और इसको पलट दिया तो ये साइन ऊपर पहुंच गया और ये वाला साइन ऊपर पहुंच जाएगा इस तरीके से, और नीचे जो है वो रहेगा sine A minus cos A. तो हमने लिख दिया sine A minus cos A और इस पर लगा है वर्ग, तो हमने लगा दिया वर्ग। अब हमने साइन और कॉस एक साथ लिख लिया, साइन ए बटे कॉस ए और गुणित इसको हमने इन दोनों को साथ में लिखा cos A minus sine A बटे sine A minus cos A और इसका होल स्क्वायर लगा दिया। तो इसको जब हम आगे करते हैं तो वर्ग इन दोनों पर भी आ जाएगा और वर्ग इन दोनों पर भी आ जाएगा। तो हमने इसको करते हैं तो यहाँ पर आएगा साइन वर्ग ए, यहाँ पर आ जाएगा कॉस वर्ग ए, सब पर वर्ग लगा रहे हैं हम लोग, और यहाँ पर भी आएगा cos A minus sine A का वर्ग और नीचे आ जाएगा sine A minus cos A का वर्ग। तो ये बन जाएगा टेन वर्ग ए साइन बटे कॉस, लेकिन ये इसकी सर्वसमिका लग जाएगी ए वर्ग धन बी वर्ग माइनस टू ए बी, क्योंकि माइनस है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनता है A square plus B square minus two A B, यानी cos A into sine A बटे सर्वसमिका तो आपको याद ही होगी। यहाँ पर भी वही सर्वसमिका बनेगी माइनस वाली, तो ए वर्ग प्लस बी वर्ग माइनस टू ए बी तो यहाँ पर इन दोनों का तो बन जाएगा एक, और ये दोनों एक ही चीज़ है और ये दोनों भी एक ही चीज़ है, चूँकि गुणा में है तो साइन आगे पीछे कहीं भी हो वो गुणा में ही है, तो ये सब कैंसिल हो जाएगा पूरा। तो यहाँ पर आपको मिलेगा ओनली टेन वर्ग ए, और ये जो टेन वर्ग ए है इसे हम समीकरण दो बना देते हैं। समीकरण एक बार दो से आप स्पष्ट कर लेंगे कि उसमें समीकरण एक में यदि आप देखें तो उसमें भी हम लोगों ने टेन वर्ग ए लाया था और यहाँ पर भी टेन वर्ग ए है जो हमारा तीसरा पक्ष है, इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पर पहला भाग बराबर दूसरा भाग बराबर तीसरा भाग, और ये सिद्ध हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको प्रूव कर लेना है। Thank you.